हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है अपने YouTube channel AD Jharkhand classes में। और आज जो हम लोग क्लास स्टार्ट करने वाले हैं वो प्रफुल्ल कुमार राय जो नागपुरी कवि के बारे में हम लोग को पढ़ना है, साहित्यिक निबंध। ये टोटल हम लोग ने क्लास कर चुका है और आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं MCQ यानी प्रफुल्ल कुमार राय का फुल MCQ practice set, जिसमें आपका 41 से 42 प्रश्न होंगे। ठीक है, एकदम ध्यान से देखने हैं। देख लीजिए ये सब जो हैं जितने सारे इंपॉर्टेंट है सारे आपको यहाँ प्रश्न बताया जा रहा है। और देखिए कौन कौन से क्लास हो चुके हैं इसकी भी जानकारी हमको प्राप्त कर लेने चाहिए। तो देखिए साहित्यिक निबंध का टोटल आपको यहाँ पढ़ा दिया गया है, जो जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। साहित्यिक जो ये नाटक है विश्वनाथ शाही का क्लास प्लस MCQ दोनों करा दिया गया है, 95 प्रश्न है। और मैं बता दूं कि ये जो है नागपुरी लोक कथा दसों का शॉर्ट नोट्स का भी वीडियो अपलोड कर दिया गया है, जो कि इसका भी वीडियो है, ठीक है, और कहानी का भी एक्सप्लेनेशन हो गया है। तो दोस्तों आपकी सारी वीडियो जो है लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और pdf खरीदना चाहते हैं तो pdf के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं 8863884281। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं साहित्यिक निबंध नागपुरी कवि कविता प्रफुल्ल कुमार राय के बारे में, ठीक है, यानी कि प्रफुल्ल कुमार राय के बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो प्रफुल्ल कुमार राय हैं और pdf के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं, इस नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं, है ना। और यहाँ नागपुरी का संपूर्ण तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट कराया जा रहा है, आप आराम से देख सकते हैं, है ना। तो चलिए अभी हम लोग क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रफुल्ल कुमार राय के बारे में बिल्कुल नए सिलेबस के आधार पर, है ना। फर्स्ट जो प्रश्न है, नागपुरी साहित्यकार जो ना, नागपुरी साहित्यकार भारतेंदु, नागपुरी साहित्यकार कर भारतेंदु के के कहल जाइला। तो नागपुरी साहित्यकार भारतेंदु जो है किसे कहा जाता है? तो प्रफुल्ल कुमार राय को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। ठीक है, दूसरा नंबर प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय कर जन्म कब हुआ? प्रफुल्ल कुमार राय कर जन्म कब होलक? तो देखिए इनका जन्म जो है कहीं कहीं बताता है 8 फरवरी 1926 और कहीं कहीं बताता है 8 फरवरी 1932, लेकिन जो है ये 8 फरवरी 1926 सही है। <clears throat> तीसरा चलते हैं प्रफुल्ल कुमार राय। तीसरा प्रश्न जो है प्रफुल्ल कुमार राय कर जन्म कौन जिला में होलक? तो जो प्रफुल्ल कुमार राय कर जो जन्म हुआ है कौन जिला में हुआ? हम आपको सारे ऑप्शन नहीं बताएंगे क्योंकि इसमें स्टूडेंट्स का बहुत सारा टाइम बर्बाद होता है। आपको जब pdf खरीदेंगे तो pdf में आपको मिल जाएंगे, वैसे आप फिर अपना सेट लगा सकते हैं, है ना। तो देखिए ये जो प्रफुल्ल कुमार राय का जो जन्म हुआ था गुमला जिले पहाड़ बंगरू में हुआ था। कहाँ? गुमला जिला पहाड़ बंगरू। नेक्स्ट चलिए, और जिला बंटवारा पहले रांची में हुआ था। जब जिला का बंटवारा नहीं हुआ था, जी गुमला जिला नहीं बना था, तो वो रांची जिला में पड़ता था, ठीक ना। चलिए 4 नंबर प्रश्न क्या कहता है, प्रफुल्ल कुमार राय कर निधन कितने वर्ष की आयु में हुआ था? प्रफुल्ल कुमार राय का निधन कितने वर्ष की आयु में हुआ था? तो देखिए आप आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर चौंसठ, ठीक है, यानी कि चौंसठ वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया था, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, और ये प्रश्न आपको कैसा लगा, और भी ऐसे प्रश्न अगर चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेंगे, और आप सपोर्ट करेंगे तो हम भी आप लोग के साथ पूरा अंत तक सपोर्ट करेंगे। और यहाँ जो है ad Jharkhand classes के द्वारा आपका फुल क्लास कराया जा रहा है, और pdf का दाम जो प्राइस रखा गया है ओनली टू नाइन्टी नाइन अभी ऑफर प्राइस है। तो आप जितना जल्द से जल्द हो सके जिनको खरीदना है वो खरीद सकते हैं, ठीक है, और नहीं तो आप यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास करके अपना नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। प्रफुल्ल कुमार राय का निधन कब होलक? तो देखिए ये जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सात फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में, सात फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में। नेक्स्ट, प्रफुल्ल कुमार राय कर पिता कर का नाम रहे? तो देख लीजिए Pandey Ram Kishore Rai, option number B, यानी कि जो प्रफुल्ल कुमार राय कर पिता का जो नाम था पांडे राम किशोर राय। पांडे राम किशोर राय जो किनके पिता का नाम है? प्रफुल्ल कुमार राय का। प्रफुल्ल कुमार राय को प्यार से माता पिता क्या कहते थे, है ना, या फिर प्यार से और लोग क्या कहते थे? दा कहते थे, ठीक है, प्रफुल्ल दा। और एक चैप्टर भी था हम लोग बनकेवरा भाग वन में पढ़े थे, जो पहले वाला सीजीएल का पुराना था, उसमें भी ये दा ही था, प्रफुल्ल दा एक नजर, है ना, इस प्रकार से पढ़ना था ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। सातवां नंबर प्रश्न क्या कहता है? प्रफुल्ल कुमार राय कर माए यानी कि माता, ठीक है, माता कर का नाम रहे? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सुचित्रा बाला देवी। क्या हो जाएगा? सुचित्रा बाला देवी के कर कौन नागपुरी कवि कर माई कर नाम हके? इस प्रकार से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो प्रफुल्ल कुमार राय कर माता कर नाम हके, है ना। नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। प्रफुल्ल कुमार राय कर जो पत्नी कर का नाम रहे, है ना, प्रफुल्ल कुमार राय कर पत्नी कर का नाम रहे? तो देखिए यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हांसी रानी राय, ठीक है। हम एक जो प्रश्न पूछेंगे आपको यहाँ कमेंट सेक्शन में कमेंट भी करना है। जैसे कि प्रश्न पूछे आपका वहाँ पाँच सेकेंड का आपके पास टाइम रहेगा, उसमें आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, ठीक है। प्रफुल्ल कुमार राय, नाइन नंबर प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय कर शादी जो है कौन बछर में होलक न? प्रफुल्ल कुमार राय कर शादी कौन साल हुआ? जल्दी आप कमेंट सेक्शन में करें। वन टू थ्री फोर, आपका टाइम अप हो गया। चलिए तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ सैंतालीस में जो है प्रफुल्ल कुमार राय कर शादी हुआ, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो प्रश्न है, सेंट्रल कोल फील्ड में एक सरकारी कर्मचारी के रूप में कैरियर की शुरुआत निम्न में से कौन नागपुरी कर लें? तो देखिए निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर लें? Option number A, B, C, D. तो देखिए ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा डी, क्योंकि ऑप्शन ही बोलेंगे ना, 1 2 3 से अच्छा है कि हम ऑप्शन बोल दें, आपके पास उतना समय भी मिल जाएगा, कमेंट भी कर लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि स्टूडेंट का ज़्यादा समय बर्बाद हो और वो कम समय में अधिक से अधिक कंटेंट्स को प्राप्त कर सके और नॉलेज को वो गेन कर सके। और दोस्तों, निराश ना होंगे ना उदास होंगे, निराश ना होंगे ना उदास होंगे। अरे कुछ करना है तो कुछ करते करते करेंगे, समझे? यानी कि एकदम हारना नहीं है, ना थकना है, ना बोर होना है, पढ़ना है। एक सीट भाई लेना है तो लेना है, एक सीट लेना है तो लेना है, यही संकल्प के साथ पढ़े तभी आपका हो सकता है कुछ, है ना। ये भी आप पहले से ही जानते हैं, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो मन क्या है ना, मन इंद्रियों का खेल है, जिधर इंद्रियां जाती है उधर मन भी जाता है। तो भाई मन को रोके और एक जगह स्थिर करें, कंसंट्रेशन करें और अपना स्टडी की ओर फोकस ले जाएं। नेक्स्ट जो प्रश्न है, सोइंजर, बरखा और बरखा खंड केकर कहानी संग्रह के? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा praful kumar ray। यानी कि जो praful kumar ray हैं ये सोइंझर, बरखा और बरखा खंड कहानी संग्रह लिखे हैं। और इस प्रकार से प्रश्न ऐसा भी पूछा जा सकता है, है ना, जो कि हम अभी इसमें देखिए, जैसे कि सोइंझर किस प्रकार का संग्रह है के, इस प्रकार से पूछ, पूछ देता है प्रश्न। बरखाखंड है ना कौन विधा में लिखला है, तो एक कहानी संग्रह है। बरखाखंड कहा के, तो यह एक जो है कहानी संग्रह है। बरखा कहा के, तो कहानी संग्रह है, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। 12 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, देख लेते हैं। निम्न देवल में से praful kumar ray कर कौन रचना है? निम्न देवल में से praful kumar ray कर कौन रचना है? तो देखिए, नागपुरी कवि, अवसर नहीं मिली बूझू, सी किलकिला और डी सभी। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट 13 नंबर प्रश्न चलते हैं, नागपुरी परिषद का गठन कब होल हलक? तो देखिए क्या बोल, इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, डी 1960, डी 1960, ठीक है। यानी कि नागपुरी परिषद का जो गठन किए थे praful kumar ray जी, वो कब किए थे, 1960 ईस्वी में। इनके ये सहायता किए थे नागपुरी गठन में करने में, नागपुरी परिषद का गठन करने में सहायता किए थे। गांव कर स्कूल में, ठीक है ना, गांव कर स्कूल में praful kumar ray कौन क्लास तक पढ़ाई भरनों में किए थे? पहला, दूसरा, तीसरा, सभी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा सभी क्लास का जो पढ़ाई किए थे ये कहाँ किए थे, भरनों में ही किए थे।
प्रफुल्ल कुमार राय रांची कर वर्नाकुलर मिडिल स्कूल में कब से पढ़ने लगे थे? देखिए यहाँ देखिए, रांची कर वर्नाकुलर मिडिल स्कूल में प्रफुल्ल कुमार राय कब से पढ़ने लगे थे? तो देखिए आपका हो जाएगा सही आंसर सितंबर 1934 से, है ना। 1934 से जो है ये प्रफुल्ल कुमार राय रांची कर वर्नाकुलर मिडिल स्कूल में पढ़ने लगे थे, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। 16 नंबर प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय सातवां में फेल कौन ईस्वी में हुए थे? सातवां में फेल कौन ईस्वी में हुए? तो ये जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 1939, यानी कि सातवां में फेल हुए। तो वो सातवां में फेल कौन से सब्जेक्ट के कारण हुए थे? तो देख लीजिए यहाँ जो है कौन सा, इंग्लिश नहीं जाने के कारण, ठीक है, इंग्लिश नहीं जाने के कारण वो सातवां में फेल हुए थे। और अगले साल जो है इंग्लिश, इंग्लिश नहीं जानने के कारण वो सातवां में फेल हुए थे। ये <clears throat> नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये इसका शायद नहीं लिखा गया है, है ना, नहीं तो आगे लिखा हुआ होगा तो आगे भी लिख लीजिएगा, नहीं तो अभी इसको नोट कर लीजिए अपने नोट कॉपी में, है ना। और ये 1940 में पास किए थे, सातवां, सातवां कब पास किए थे? 1940 में। नेक्स्ट, प्रफुल्ल कुमार राय कर पिताजी का देहांत कब हुआ था? तो ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 1940 में, यानी कि राम किशोर जी, ठीक है। देखिए ये जो राम किशोर जी हैं, राम किशोर राय, इनका जो देहांत हुआ कब हुआ था? 1940 में हुआ था, है ना। राम किशोर राय जी का जो निधन हुआ था कब हुआ था? 1940 में, यानी कि प्रफुल्ल कुमार राय कर पिता कर कब देहांत हुआ था? 1940 में। Praful Kumar Rai matric pass, matric pass कब किए थे? तो इसमें मैं बता दूं कि ये प्रफुल्ल कुमार राय, ये नहीं होगा, ठीक है ना, ये गलत हो गया टाइपिंग यहाँ। तो ये जो प्रफुल्ल कुमार राय हैं मैट्रिक पास कब कर लें? तो 1943 में मैट्रिक पास किए थे। प्रफुल्ल कुमार राय इनकम्बर स्टेट कर ऑफिस में किरानी कर काम कौन जिला से में शुरू किए थे? सबसे पहले कौन जिला में शुरू किए थे? इनकम्बर स्टेट का, तो गुमला जिला में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न क्या कहता है, प्रफुल्ल कुमार राय किरानी कर काम कौन ईस्वी में छोड़े थे? प्रफुल्ल कुमार राय किरानी कर काम कौन ईस्वी में छोड़े थे? तो ये जो है 1945 में, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। यानी कि ये जो प्रफुल्ल दा हैं वो किरानी कर काम जो है इनकम्बर स्टेट से वो कब छोड़े थे? 1945 में। प्रफुल्ल कुमार राय कलेक्ट्री प्रोबेशनर में काम करना कब से शुरू किए थे, है ना, ये आप नोट कर लेंगे सारे। जो आप नहीं पता है या आप स्टार्टिंग में देख रहे हैं तो फिर आप सारे चीज़ को अपने नोट्स कॉपी में नोट कर लेंगे। आप एक नोट कॉपी ज़रूर बनाएंगे, है ना, टोटल डिपेंड ना रहेंगे pdf पर, कुछ अपने से भी करना है, है ना, कुछ अपने से भी करना है और जो वीडियो में बताते हैं उसे भी नोट्स करना है अपने कॉपी में, है ना। तो यहाँ देखिए जो कलेक्ट्री प्रोबेशनर का जो काम कब से शुरू किए थे प्रफुल्ल दा, तो ये ऑप्शन नंबर बी 1945 से, है ना, कब से, 1945 से ही। नेक्स्ट आपका जो प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय आईकम कौन जिला से किए थे? प्रफुल्ल कुमार राय आईकम यानी कि वाणिज्य में जो आईकम, ये बीकॉम भी वाणिज्य में ही किए थे, यानी कि बीकॉम किए थे। तो ये जो कब किए थे और कौन से जिला में किए थे, तो देख लीजिए ये आईकम किए थे रांची जिला में। और कब किए थे आईकम, तो 1950 में इनका आईकम फाइनल हुआ था। और बीकॉम जो फाइनल हुआ था 1956 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। बीकॉम जो आपका क्लियर हुआ था कब हुआ था, 1956 में, और आईकम 1950 में। और आईकम बीकॉम कहाँ से हुआ था, रांची से। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। प्रफुल्ल कुमार राय कर इंटरमीडिएट ऑफ कॉमर्स कर पढ़ाई कब पूरा हुआ, है ना, कब पूरा हुआ या होलक, ठीक है। प्रफुल्ल कुमार राय कर इंटरमीडिएट यानी कि आईकम के बारे में ही पूछा जा रहा है, तो अभी मैंने तुरंत बताया है कब ये इनका कंप्लीट हुआ था। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये 1950, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा 1950। नेक्स्ट चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। 24 नंबर प्रश्न क्या कहता है, प्रफुल्ल कुमार राय बीकॉम की पढ़ाई कब पूरा किए? बीकॉम की पढ़ाई कब पूरा किए और कहाँ से, रांची से ही किए थे। और कहाँ से, ये 1956 में इनका कंप्लीट हुआ था, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। 25 नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। प्रफुल्ल कुमार राय सीसीएल में बड़का ऑफिसर कौन बछर बने थे? मतलब कि जो सबसे बड़ा ऑफिसर सीसीएल में ये जो प्रफुल्ल कुमार राय हैं कब बने थे, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर 1959, यानी कि 1959 में सीसीएल का बड़का ऑफिसर बनल प्रफुल्ल कुमार राय। प्रफुल्ल दा जो है रामकिशोर राय कर बेटा प्रफुल्ल कुमार राय जो है सीसीएल कर बड़ ऑफिसर बन गए 1959 में, यानी कि ये 1959 में। प्रफुल्ल कुमार राय आठवीं क्लास में, जो प्रफुल्ल कुमार राय को आठवीं क्लास में कौन सी रचना को लिखे थे, तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा जीवन समस्या। और एक चकता रौद जो है इनका सबसे फेवरेट बुक है, है ना, मतलब कि सबसे अच्छा लगता था इनको पढ़ने में। नेक्स्ट, प्रफुल्ल कुमार राय कर द्वारा रचित रचना जीवन समस्या में किस चीज़ का वर्णन किया गया था? प्रफुल्ल कुमार राय द्वारा रचित रचना जीवन समस्या में किस चीज़ का वर्णन किया गया था, तो देख लेते हैं किस चीज़ का।
माई कर कल्पना, छुआ कर विभोग, सी ऑप्शन नंबर दोनों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोनों। 28 नंबर प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय कब से नागपुरी लिखना शुरू किए थे? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1943 से 48 तक, ये उसी टाइम से स्टार्ट किए थे। प्रफुल्ल कुमार राय को सबसे अच्छी कौन सी कहानी अच्छी लगती थी? तो कौन सा कहानी? एक चकता रौद, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट चलते हैं, एक चकता रौद में किसका वर्णन किया गया है? तो एक चकता रौद में एक मनोवैज्ञानिक किस्म कर कहानी है और एक पुराना उमरगर आदमी दोसर से बियाह करेला, यानी कि दोनों के बारे में इसमें लिखा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। प्रफुल्ल कुमार राय को साहित्य के तरफ कैसे मन लगा? ठीक है, 31 नंबर जो प्रश्न कहता है प्रफुल्ल कुमार राय को साहित्य के तरफ कैसे मन लगा? तो सरस्वती चांद हंस कर पत्रिका पढ़ने से, शरद चंद प्रेमचंद कर उपन्यास पढ़ने, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सी। ठीक है, 32 नंबर प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय सीसीएल में नौकरी कब से कब तक कर लें? तो देखिए ये उन्नीस सौ उनसठ से जब बड़का ऑफिसर बने थे सीसीएल के, उस टाइम से 1985 तक, है ना। नेक्स्ट, प्रफुल्ल कुमार राय कर एनसीडी सीसीएल में कौन पद पर काम कर ले? तो उप कार्मिक प्रबंध पर प्रशासन पर ये काम किए थे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, 34 नंबर जो प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय कर स्नातक कर शिक्षा कहाँ में होलक? तो ऑप्शन नंबर ए वाणिज्य में होलक। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, कहानी और गीत संग्रह सोइंझर कब छपलक? कहानी और गीत संग्रह जो सोइंझर है कब छपलक? तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर ऑप्शन नंबर सी 1970। ठीक है, सी 1970 सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, 36 नंबर प्रश्न जो है, प्रफुल्ल कुमार राय द्वारा रचित सोइंझर कहाँ से छपा था? तो ये बंगला प्रेस रांची से छपा था। तो जैसा मैं बता दूं कि जो इनके, इनका जन्म हुआ है, इनके जन्म को लेकर बहुत सारे, बहुत बुक में अलग-अलग दिया हुआ है, तो आप परेशान ना होंगे, आप इसे कंठस्थ से याद कर लेंगे 1926 को, है ना। 1926 जो लिखा हुआ है इसे आप कंठस्थ से याद कर लेंगे, दैट्स द बेस्ट, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। रांची विश्वविद्यालय से प्रफुल्ल कुमार राय द्वारा रचित रचना रिंगचिंगिया कब छपा था? तो ऑप्शन नंबर सी 1983 ईस्वी में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से ऐसा कौन उपन्यास है जो प्रफुल्ल कुमार राय द्वारा अभी तक छपा नहीं है? तो शंकर गोटेक जिनकी बस एक ही उपन्यास है जो अभी तक छपल नहीं है। प्रफुल्ल कुमार राय को इतिहास वाचस्पति का मानद उपाधि कहाँ से प्राप्त हुआ? प्रफुल्ल कुमार राय को साहित्य वाचस्पति, याद रखेंगे साहित्य वाचस्पति ये सम्मान है, मानद उपाधि, ठीक है, उपाधि कहाँ से प्राप्त हुआ? तो चलिए ये भी हम लोग जान लेते हैं।
तो आपका विक्रमशिला हिंदी विद्यापीठ भागलपुर से इनको मिला है। 40 नंबर प्रश्न क्या कहता है, nagpuri kavi Praful kumar ray को विक्रमशिला विद्यापीठ यानी कि विक्रमशिला हिंदी विद्यापीठ भागलपुर से क्या चीज़ कर उपाधि मिला है? तो साहित्य वाचस्पति कर उपाधि मिलल है। 41 नंबर प्रश्न जो है, निम्न देवल में से ना, निम्न देवल में से कौन nagpuri kavi फागन कर विशेषता बताए हैं? तो ऑप्शन नंबर ए ये praful kumar ray। 42 नंबर प्रश्न जो है, praful kumar ray को प्यार से क्या कहा जाता था? तो दा कहा जाता था, प्रफुल्ल दा। और मैं लास्ट में और भी आपको प्रश्न बता दूं कि जैसे ये praful kumar ray जो थे, इनका पूरा फुल डिटेल्स क्लास करा दिया गया है भाई, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, शुरू में ही मैंने बता दिया है, ठीक है। ये आपका mcq का क्लास हो रहा है। ये लेखक और गायक दोनों थे, ये नोट लिख लेंगे, लेखक और गायक दोनों थे। सातवां में ये कब फेल हुए? तो ये 1938 में सातवां फेल हुए, ठीक है, यानी ये सातवां फेल हुए 1938 में और 1939 में ये सातवां पास हुए थे, यानी कि 1938 में फेल हुए और ये सातवां पास हुए। और फेल क्यों हुए थे? तो इंग्लिश नहीं जानने के कारण, इंग्लिश सब्जेक्ट के कारण ये फेल हुए थे। तो दोस्तों ये जो आपका है, ये जो praful kumar ray का जो mcq है, mcq प्रैक्टिस टेस्ट, ये कैसा लगा और भी आना चाहिए या नहीं, ये आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना है। जितना ज़्यादा कमेंट होगा और जितना ज़्यादा आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, उतना ही आपका जल्दी जल्दी क्लास आएगा और मेरा उत्साह बढ़ेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आपका जो है praful kumar ray का जो mcq full practice set आपका जो है यही समाप्त होता है। और मैं बताना चाहता हूं कि ये nagpuri का न्यू सिलेबस के अनुसार क्लास कराया जा रहा है और pdf के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं 8863884281 पर ad Jharkhand classes search करके पूरा फुल वीडियो देख सकते हैं फ्री ऑन यूट्यूब। तो दोस्तों अच्छा लगा तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video. जय हिंद।